स्वागत है आपका इंग्लिश लिटरेचर CASTLE चैनल पे। आज हम Charles Dickens के बारे में कुछ जानेंगे। बहुत ही मशहूर नॉवलिस्ट हैं। जन्म हुआ था इनका सात फरवरी 1812 में पोर्ट्समाउथ में। ये एक छोटा सा शहर है इंग्लैंड में। विक्टोरियन एरा से ये बिलोंग करते हैं। क्वीन विक्टोरिया का राज था उस समय। क्वीन विक्टोरिया अट्ठारह सौ सौ में इनका राज चालू हुआ और 1901 तक रहा। विक्टोरियन एरा में कोई टीवी नहीं था, कंप्यूटर नहीं था, कोई भी सेंट्रल हीटिंग, कार वगैरह नहीं थी। इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन लगभग चालू हो गया था बहुत स्पीड में और छोटे छोटे कस्बे, शहर बहुत तेज़ी से वहाँ पे वर्कर्स काम कर रहे थे। बहुत ही ज़्यादा अमीर और गरीब के बीच वहाँ पे डिफरेंस हो गया था। ख़ास तौर पे क्योंकि इतनी टेक्नोलॉजी नहीं थी तो लोगों की सेफ्टी की, साफ़ सफाई की वहाँ व्यवस्था नहीं रहती थी। ज़्यादा से ज़्यादा मुनाफा पाने के लिए बहुत सारे लोगों को बुरे हालात में काम करना पड़ता था, क्योंकि कुछ मशीन्स जो थी बहुत सकड़ी हुई थी, इसलिए छोटे छोटे बच्चों को वहाँ पे काम पे लगाया जाता था। उनके माता पिता को झूठे केस में फंसाते थे ताकि उनके छोटे छोटे बच्चों को वहाँ पे काम करना पड़े। Charles Dickens खुद एक बहुत गरीब परिवार से बिलोंग करते थे। उनके पिताजी को जेल हो गई, वो कर्जे में आ गए। उनको बहुत पहले से ही बचपन में ही काम करना पड़ा। अकेलापन भी उन्होंने अपनी ज़िंदगी में बहुत काटा। एक बहुत मशहूर पेन नेम बॉज नाम बी ओ जेड, इस पेन नेम से इन्होंने पहले जर्नलिज्म का काम किया और आर्टिकल लिखते थे ये, the Mirror of Parliament and the True Sun, ये दो मैगजीन्स में। और धीरे धीरे करके इन्होंने पब्लिशिंग का काम चालू किया और ये नॉवलिस्ट बनने की ओर अग्रसर हुए। इनके वर्क बहुत ही ज़्यादा वाइड रेंज में एक्सेप्टेबल किया गया। पंद्रह नॉवल और कई सारी शॉर्ट स्टोरीज़ और नॉन फिक्शन वर्क थे जो ना सिर्फ इंग्लैंड बल्कि यूनाइटेड स्टेट्स में भी बहुत ज़्यादा मशहूर रहे। दस बच्चों के पिता होने के बाद नाइन्थ जून 1870 में स्ट्रोक से इनकी डेथ हुई। पोइट्स कॉर्नर वेस्टमिंस्टर एबी में इनको अंतिम विदाई दी गई। कुछ खास बातें Dickens के बारे में, वो पैरानॉर्मल में विश्वास रखते थे, गोस्ट क्लब के वो मेंबर थे।
उनका नाम आज भी दस पाउंड के नोट पे आपको मिल जाएगा। उनके ऑनर में उनका चेहरा उस दस पाउंड के ब्रिटिश नोट पे छपवाया गया। Charles Dickens बहुत ही अलग पर्सनैलिटी के थे। उनकी पैरानॉर्मल में ख़ास बिलीफ थी, मान्यता थी। अलग तरह की एनर्जी वो महसूस करते थे। शायद उनके बचपन के हालात ऐसे थे जो कुछ अंधविश्वास पे उनका यकीन हो गया था धीरे धीरे करके। ये बहुत बड़ी लिस्ट है कुछ खास वर्क्स की Charles Dickens के। इसमें मैं ख़ास रेफ़र करूँगा आपको। ऑलिवर ट्विस्ट ज़रूर पढ़िए, बहुत ही ख़ास वर्क, बहुत ही ख़ास, आपको इंटरेस्ट आएगा और पता चलेगा कि कैसे मुश्किल हालात में रहा जाता है। डेविड कॉपरफील्ड ज़रूर पढ़िएगा, बहुत ही ख़ास वर्क। फिर ना भूलने लायक a tale of two cities, दुनिया की सबसे ज़्यादा बिकने वाली नॉवल में से एक है ये, और बहुत ही ज़्यादा वर्ल्ड वाइड सराहना मिली a tale of two cities को। तो ये कुछ वर्क हैं जो मैं पर्सनली आपको तीनों रेफर करता हूँ, ऑलिवर ट्विस्ट, डेविड कॉपरफील्ड और a tale of two cities. और वैसे जितना कहा जाए इनके बारे में कम है। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।